दोस्तों नमस्कार। भारत में छोटी एसयूवी का सेगमेंट काफ़ी ग्रो कर रहा है। फोर मीटर सेगमेंट और इससे कम में आने वाली छोटी एसयूवी कारें भारत में काफ़ी अच्छा सेल फिगर गेन कर रही हैं। और इस वीडियो में हम आपको बताने वाले हैं 2020 के अंत और 21 की शुरुआत तक भारत में लॉन्च होने वाली छोटी एसयूवी कारों के बारे में। तो चलिए दोस्तों, शुरू करते हैं आज के इस वीडियो को। दोस्तों, लिस्ट में पहला नाम आता है रेनो कीगर का। रेनो कीगर भारत में लॉन्च होने वाली एक सस्ती four metre sub compact SUV है, जो कि पाँच लाख रुपए तक की शुरुआती कीमत में लॉन्च हो सकती है। इस छोटी एसयूवी में आपको पेट्रोल इंजन की ऑप्शन ही देखने को मिलेगी, जो कि मैनुअल और ऑटोमेटिक की गियरबॉक्स ऑप्शन में ऑफर किया जाएगा। ये छोटी एसयूवी 2021 की शुरुआत तक भारत में लॉन्च की जाएगी। रेनो कीगर के बाद नाम आता है टाटा की एच बी एक्स के प्रोडक्शन वर्जन का। जी हाँ दोस्तों, टाटा मोटर्स ने ऑटो एक्सपो में अपनी mini SUV H B X को पेश किया है और 2021 की शुरुआत तक टाटा मोटर्स अपनी इसी एच बी एक्स का प्रोडक्शन वर्जन भारत में लॉन्च कर देगा। टाटा की ये छोटी SUV H B X one point two litre petrol engine की ऑप्शन में ऑफर की जाएगी, जो कि मैनुअल और ऑटोमेटिक की गियरबॉक्स ऑप्शन में आएगा। टाटा की ये एच बी एक्स चार लाख रुपए तक की शुरुआती कीमत में भारत में लॉन्च होगी। इसके बाद नाम आता है महिंद्रा की मिनी एसयूवी, जिसे कि Mahindra X U V two double O के नाम से लॉन्च कर सकता है। ये छोटी SUV Mahindra K U V one double O के रिप्लेसमेंट से आने वाली है। इस छोटी एसयूवी में भी आपको 1.2 लीटर का पेट्रोल इंजन देखने को मिल सकता है, जो कि मैनुअल और ऑटोमेटिक की गियरबॉक्स ऑप्शन में ऑफर किया जाएगा। महिंद्रा की ये छोटी एसयूवी, जिसका नाम X U V two double O हो सकता है, साढ़े चार लाख रुपए तक की शुरुआती कीमत में लॉन्च हो सकती है। इसमें भी आपको बहुत सारे नए और शानदार फीचर्स देखने को मिलेंगे। इसके बाद नाम आता है हुंडई की बेयॉन का। जी हाँ दोस्तों, हुंडई भी इंटरनेशनल मार्केट में अपनी एक क्रॉसओवर एसयूवी हुंडई बियॉन को लॉन्च करेगा, जो कि हुंडई आई ट्वेंटी पर आधारित होने वाली है। ये छोटी एसयूवी भारत से पहले इंटरनेशनल मार्केट में लॉन्च की जाएगी। ये छोटी एसयूवी 1.2 लीटर के पेट्रोल इंजन, 1.5 लीटर के डीजल इंजन और 1.0 लीटर के टर्बोचार्ज पेट्रोल इंजन की ऑप्शन में भी आ सकती है, जो कि मैनुअल और ऑटोमेटिक की गियरबॉक्स ऑप्शन में ऑफर किया जाएगा। इस छोटी एसयूवी की कीमत एक अनुमान के अनुसार 6 लाख रुपए के करीब शुरू हो सकती है और टॉप वेरिएंट की कीमत 9 लाख रुपए तक जाने की उम्मीद है। इसके बाद नाम आता है निशान मैग्नाइट का। जी हाँ दोस्तों, मैग्नाइट 2020 के दिसंबर महीने में अपनी 4 metre sub compact SUV Magnite को लॉन्च करेगा। निशान की मैग्नाइट भारत में लॉन्च होने वाली अब तक की सबसे सस्ती 4 मीटर सब कॉम्पैक्ट एसयूवी होगी, जो कि साढ़े पाँच लाख रुपए तक की शुरुआती कीमत में लॉन्च होने वाली है। मैग्नाइट एसयूवी का मुकाबला टाटा की नेक्सॉन, मारुति की विटारा ब्रिजा, हुंडई की वेन्यू, किया की सोनेट, फोर्ड की इको स्पोर्ट जैसी महंगी 4 मीटर सब कॉम्पैक्ट एसयूवी कारों से होने वाला है।
इसके बाद नाम आता है सिट्रॉन की भारत में लॉन्च होने वाली मिनी एसयूवी का। जी हाँ दोस्तों 2021 के दौरान सिट्रॉन भारत में एंट्री करने जा रहा है और सिट्रॉन भारत में एक मिनी एसयूवी को लॉन्च करेगा, जो कि टाटा की आने वाली एच बी एक्स को कड़ा मुकाबला पेश करेगी। सिट्रॉन की मिनी एसयूवी भारत में सिट्रॉन का पहला प्रोडक्ट भी हो सकता है, जिसे कि टेस्टिंग के दौरान कई बार देखा गया है। सिट्रॉन की ये छोटी एसयूवी एक अनुमान के अनुसार पाँच लाख रुपए तक की शुरुआती कीमत में लॉन्च हो सकती है। इस एसयूवी का नाम क्या होगा, इस बात की अभी तक कोई आधिकारिक पुष्टि नहीं है। इसके बाद नाम आता है टोयोटा और मारुति की पार्टनरशिप में से भारत में लॉन्च होने वाली एक छोटी एसयूवी का, जो कि टोयोटा की रेज पर आधारित होगी। ये छोटी एसयूवी विटारा ब्रेज़ा के नीचे के सेगमेंट में लॉन्च की जाएगी। इस छोटी एसयूवी का सीधा सीधा मुकाबला निशान की मैग्नाइट और रेनो की कीगर जैसी सस्ती four metre sub compact SUV कारों से होगा। दोस्तों तो ये कारें हैं जो कि 2020 और 21 के दौरान भारत में लॉन्च की जाएंगी। आप हमें बताएं कि आपको इनमें से कौन सी छोटी कार अच्छी लगी। धन्यवाद।